हेलो फ्रेंड्स, आप mukesh goyal. I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपको कोई भी टॉपिक पढ़ाऊंगा नहीं, ठीक है। आज आप लोगों को सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना है और सभी लोगों को शुक्रिया बोलना है कि सब कुछ बहुत बढ़िया से हो गया। और मैं किस लिए कॉन्ग्रेचुलेशन बोल रहा हूँ, किस लिए thanks बोल रहा हूँ, वो बात ये है फ्रेंड्स कि हमने जो यूट्यूब चैनल स्टार्ट करा था फ्रेंड्स, आप लोगों के सहयोग से, आप लोगों के कोऑपरेशन की वजह से और आप लोगों की प्यार की वजह से हम आज सेवेंटी थाउजेंड को क्रॉस कर चुके हैं। सेवेंटी थाउजेंड को क्रॉस कर चुके हैं। ये बड़ी अच्छी न्यूज़ है। हमने पूरी कोशिश की फ्रेंड्स कि आप लोगों को के साथ जितना कोऑपरेट हमसे हो सकता है, जितनी अब हम आप लोगों का सहयोग कर सकते हैं उतना हम करने की कोशिश करते हैं। और आप लोग भी बहुत पॉजिटिवली मोटिवेट करते हैं हमें, बड़ा अच्छा लगता है, काम करने का मन करता है जब आपको कोई अच्छे से रिस्पॉन्ड करता है। तो अच्छे से रिस्पॉन्ड का मतलब अगर आप कोई अच्छा काम कर रहे हैं और आपको पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है, ठीक है, तो बड़ा अच्छा लगता है कि चल हम और अच्छा काम करें। आप लोग इसी तरह हमें कोऑपरेट करते रहिए। और हर आदमी में सुधार की गुंजाइश होती है, ठीक है। No one is perfect in this universe, कोई भी परफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। हम परफेक्शन की तरफ जाने की कोशिश करते रहते हैं कि ये अच्छा हो जाए, ये अच्छा हो जाए, ये अच्छा हो जाए। परफेक्शन कभी आती थोड़ी है, वो सीखते रहते हैं, गलतियां करते हैं और ऐसा हर कोई करता है। हम भी गलतियां करते होंगे, हम भी आप लोगों से सीखते हैं, हम आप कुछ हमें फीडबैक देते हैं, हम उसमें सुधार करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अल्टीमेट ये होना चाहिए कि हम एक दूसरे में सुधार चाहते हैं, है ना। ये अच्छा लगता है कि हम एक दूसरे में सुधार चाहते हैं, कि हम पॉजिटिव वे में बात करते हैं कि चल ये हमें अच्छा हो जाना चाहिए, ये ठीक करना है हमें, ये अच्छा लगता है, है ना। तो मैं जैसे हमने एक एक जर्नी तय की है, जब हमने चैनल स्टार्ट किया था, यानी कि एक सब्सक्राइब से लेके सत्तर हज़ार के सब्सक्राइबर तक पहुँचे हैं। ये जर्नी बहुत अच्छी रही है फ्रेंड्स। अगर मैं आपको बात करूँ तो कि बहुत बढ़िया रहा है, मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। मैं तो आप लोगों से भी यही राय दूंगा कि कभी भी किसी भी चीज़ से हमें निराश नहीं होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये कि अपने ऊपर हमें ट्रस्ट रखना चाहिए, हमें पॉजिटिव रहना चाहिए। ये मेरे को मेरी तरफ से आपको एक मैसेज मान लो, या फिर मैंने जैसे जैसे जो चीज़ें अब हर्डल आई हैं जीवन में, या जैसे मैंने यहाँ तक आप लोगों के सहयोग से पहुँचा हूँ, तो मैंने जिन चीज़ों का ध्यान रखा है वो ही मैं आप चीज़ों से आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि कभी भी नेगेटिव नहीं सोचता मैं, और ना ही मैं आपको कहता हूँ कि कभी नेगेटिव सोचो।
परिस्थितियाँ कई बार आपके विपरीत भी आएंगी, नेगेटिव भी आएंगी, है ना, लेकिन आपको उन सिचुएशंस को, उन परिस्थितियों को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है कभी भी, ठीक है। और आप अपने काम में दो चीज़, एक तो ऑनेस्टी, ईमानदारी रखिए, और एक हार्ड वर्क जारी रखिए। कुछ न कुछ अच्छा होगा, बुरा तो नहीं होगा, इस बात की गारंटी है, ठीक है। और किसी भी चीज़ में आप जल्दबाजी ना करें, ठीक है। कोई भी जल्दबाजी करना आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है, ठीक है। मोटिवेशन होना बहुत अच्छी बात है, आप अंदर से मोटिवेट हैं, लेकिन मोटिवेशन ये कहते हैं ना कि ज़्यादा जोश में अपने होश नहीं खोने चाहिए, वो बात भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना। ओवर मोटिवेट होना, बहुत ही ज़्यादा उतावलापन लेके आना, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी को ऐसे दिखाना कि मैं पता नहीं क्या हूँ, वो आपको कहीं ना कहीं नेगेटिविटी की तरफ लेके जाता है। अपने आप को रिलैक्स रखने की कोशिश करें, अपने माइंड में पीस रखें, शांति रखें कि सब बहुत बढ़िया है। कोई भी नेगेटिव एनर्जी को अपने पास मत आने दें। अगर कोई आ भी रही है, ठीक है ना, तो उससे दूर होने की कोशिश करें। मेरे कहने का मतलब उन चीज़ों का आपके काम पे इफ़ेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। आप जो कर रहे हो उस पूर्ण ईमानदारी के साथ करें, बहुत ही हार्ड वर्क की तरफ फोकस रखें और ऐसे जल्दबाजी ना करें किसी भी चीज़ में, है ना। जल्दबाजी आपका सर्वनाश कर देती है, ठीक है। जो चीज़ भी करें, अगर पढ़ाई से रिलेटेड बात करें कि जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं उसको रिवीजन बड़े अच्छे से करें, ठीक है। ऐसे फटाफट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बड़ा अच्छे से रिवीजन पे फोकस रखें, ठीक है। और बार-बार किसी कंसेप्ट को कोई समझ नहीं आ रहा है ना, तो उसको कई बार रिवीजन करते हैं तो वो चीज़ें समझ में आ जाती है, ठीक है। तो मैं तो आपको यही कहूँगा कि जीवन के अंदर आप बहुत सक्सेस होएँ, बहुत सफल होएँ। इसी तरह आप लोग हम पे भी प्यार बनाए रखें, जिससे हम भी मोटिवेट होते रहें, सेल्फ मोटिवेशन हम में भी बरकरार रहे। आप लोगों के रिस्पॉन्स की वजह से हम भी एक टीम वर्क अच्छे से कर पाएँ, समझ रहे हो। तो जीवन में कभी भी उदास नहीं होना है, जीवन में हमेशा खुश रहना है। शांति बहुत ज़रूरी है, सेटिस्फेक्शन बहुत ज़रूरी है। शांति के साथ होश में रह के आप पूरी एनर्जी के साथ काम करें। और ऐसे नहीं होता कि बहुत जल्दबाजी में, बहुत कभी फ्रस्ट्रेशन ना आने दें जीवन में। सब बहुत बढ़िया है। आप अगर यहाँ तक पहुँचे हैं तो बहुत अच्छे लेवल पे भी एक दिन जाओगे, और आप हैं भी बहुत अच्छे लेवल पे। ये तो सिर्फ एक मन का बहम है कि मैंने ये नहीं किया, वो नहीं किया। आपने बहुत अच्छे से अभी जीवन को व्यतीत कर रहे हो और बहुत अच्छा आपका जीवन है, और इसको और बेटरमेंट की तरफ आप जा रहे हो ना, तो टेंशन किस बात की लेनी, सब अच्छा तो चलता ही रहेगा। जेआरएफ होने के बाद क्या सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी क्या? उसके बाद जीवन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके बाद भी आएंगी, ठीक है, तो उसको भी संभालना है। यानी कि आपको हर जगह एक परिपक्वता का, एक मेच्योरिटी का परिचय देना है। आपको घबराना नहीं है, आप लगना चाहिए कि आप पढ़े लिखे हो। ऐसे नहीं होता कि हम बात बात पे घबरा जाओ, ठीक है ना। पढ़े लिखे होने का मतलब ये है कि आप हर चीज़ का, पढ़े लिखे होने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप जॉब लग जाओ, पर वो तो एक वो तो एक जीवन को बिताने के लिए आपको पैसा तो कमाना ही पड़ेगा, कहीं से भी कमाओ आप, वो तो जीवन जीने के लिए है। लेकिन पढ़े लिखे का असली मतलब ये है आपकी ईमानदारी, आपका कॉन्फिडेंस, आपका चाल चलन, आपका काम करने का तरीका वो बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है ना। आप में हमेशा एक पॉजिटिव वाइब्रेशन सामने वाले को मिलनी चाहिए कि हाँ कुछ है, ऐसा होना चाहिए। खुश रह के आप पूर्ण ईमानदारी के साथ हार्ड वर्क करें। और आप लोगों का जो इतना सहयोग मिला है, सेवेंटी थाउजेंड सब्सक्रिप्शन आप लोगों ने हमें दिए हैं, अभी भी बढ़ते जा रहे हैं, तो आप लोगों का ही, ही सहयोग है, आप लोगों ने ही यहाँ तक हमें पहुँचाया है। आप लोग हैं तो हम हैं, और हम भी हमारी पूर्ण ईमानदारी के साथ हार्ड वर्क करते रहेंगे, ठीक है ना friends. All the very best, thank you, thanks a lot इसके लिए, और आप लोगों को बहुत बहुत बधाई हो और आप खुश रहिए। All the very best, thank you, thanks a lot.